स्ट्रेंड्स रचनास क्रेशन कर्ची से कलम तक में आप सबका स्वागत है अगर आप लोग किसी भी पतियोगी परिक्षा की तियारी कर रहे हैं तो आप लोग को यह जरूर पता होगा कि परिवहन एक बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक है जोग्रफी का चाहे वो टॉपिक से पूछे जाते हैं वर्लड और इंडियन जोग्रफी को मिला कर परिवहन में भी सेक्षिंस हैं रेल परिवहन सड़क परिवहन वायू और जल यह चार परिवहन जो है न यह इंपोर्टेंट है और इसी से कोश्चन साथे हैं करेंट से रिलेटेड और पहले इंडियन जोग्रफी का और उसके बाद वर्ल्ड जोग्रफी का परिभान करेंगा और इसको अगर आप पूरा देख लीजेगा ना तो आपका बहुत अच्छे से ये टॉपिक तयार हो जाएगा 15 मिनट की वीडियो है एक टॉपिक का बैक एर कोश्चन कवर और जो लोग पहली बार देख रहे हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पे क्लिक करके देखें सारे सब्जेक्ट पूरे जीएस के टोटल सब्जेक्ट की वीडियो की लिंक है 15 मिनट में एक एक टॉपिक कवर करने की तो चली शुरू करते हैं आज का टॉपिक परि सबसे पहला है की वर्ड ग्राइंड टंक रोड भारत में क्या है कि सिंदुगाटी सब्वता के समय से मैंने आपको इंसिंट में पढ़ाया है सडक निर्मान की परंपरा चली आ रही है लेकिन ग्राइंड टंक रोड जो है ना वह कपकी है यह मुगल रोड है इसको कहते है म मैप में भी इसको देख लिजेगा आप लोग धाका से लाहर तक यानि की उत्तर भारत के सभी प्रमुख नगर को जोड़ने वाली सडक कौन सी है ग्राइंड ट्रंक रोड और दूसरा क्या है कोश्चन की वर्ड वर्तमान इस्तिती सडकों की यह डाटा बेस्ट कोश्चन जैसे कि क्या क्या आचुके हैं वर्तमान जमें में भारत में कितने किलोमीटर सरक नेटवर्क है तो यह है पच्पन लाग किलोमीटर जो विश्चों का मतलब किस नमबर पर है तो दूसरा सबसे बड़ा सरक नेटवर्क है इसके बाद परिवहन छेत्र में 67% माल का यातायात और 90% यात्री यातायात यानि ये दोनों परिवहन किसके द्वारा होते हैं सडक परिवहन द्वारा ये डाटा बेस्ट कोईशन है वर्तमान इस्तिती को ले करके और इसमें से दो कोईशन पूचे जा चुके और ये आपके लिए भविश्य में इंपोर्टेंट हो सकता है अब इसके बाद तीसरा क ये वर्ड है नागपूर योजना अब ये नागपूर योजना क्या है तो नागपूर योजना देख लेते हैं 1943 नागपूर योजना के तहट क्या किया गया कि जो भारत की सडक है ना उसको चार वर्ग में विभाजित कर दिया गया एक तो रास्टिय राजमार गयानी नेशनल हाईवे बनाया गया दूसरा प्रांतिय राजमार गयानी की स्टेट हाईवे तीसरा जिला सडक यानी की डिस्टिक रोड और चौता ग्रामीन सडक यानी विलेज रोड तो कौन सी योजना के तैत नागपुरी योजना के तैत 1983 में बारत की सडकों को चार पार्ट में बाटा गया नेशनल हाईवे, स्टेट हाईवे, डिस्टिक रोड्स और विलेज रोड्स अब अगला कोश्चन बनता है कि यह जो रोड्स है निर्मान है इसका कारे कौन देखता है सबसे महत्पून important question है तो यह सडक निर्मान की पूरी प्रणाली जो है न और उसका रख रखाओ यह देखता है सार्व जनेक निर्मान विभाग और रास्टिय राजमार प्रादी करण रास्टिय, राजमार, प्राधी करन ये दोनों जो है न इस पूरे निर्मान कारे को देखते हैं अब अगला जो सेक्षन है वो है डाटा बेस्ट कोश्चन तो कौन-कौन से डाटा है जो आपके लिए इंपोर्टेंट हो सकते हैं मैं आपको वो बताती हूँ तो सबसे पहले डाटा के हिसाब से रास्टिय, राजमार की कुल लंबाई कितनी है लास्ट डाटा जो मिला था उसके हिसाब से ये है 100475 किलो मीटर जो देख की कुल सरक की लंबाई का मात्र 2% है ये है नेशनल हाईवे का लंबाई पर पूरे देश की सरक परिवहन का 40% काम जो होता है ना याता यात वो नेशनल हाईवे से ही संपन्न होता है मतलब लंबाई के हिसाब से पूरी सरकों का सिर्फ 2% है लेकिन ये 40% काम करती है लोगों के याता यात का इसके बाद देश में 265 से अधिक रास्ट्य राजमार्ग है नेशनल हाईवेज हैं जिसमें सबसे लंबा रास्ट्य राजमार्ग जो की बहुत बार कोश्चन पूछा चा चुका है अब नेशनल कहा से कहा तक है वारा नसी से कन्या कुमारी तक अभी मैं आपको सारे नेश का इंपोरटन नेश कौन कोन से हैं और कौन कोन से पूछे जा चुक हैं वह मैं आपको आगे बताऊंगी और बहुत से students na coding चाहते हैं तो मैं एक series शुरू करूँगी पूरे GS की coding की ही जिसमें रोज मैं coding के थुरू आपको याद करूँगी अगर शुरुवात में आप coding के थुरू याद करने लगिएगा तो आप मेंस में एक अच्छा answer form नहीं कर पाईएगा और pre में भी confused हो जाएगा तो पहले एक कहानी की तरह हर topic को समझ लीजिए और उसके बाद खुझ से भी उसकी coding बनाईए और मैं भी आपको उसकी coding बना करके दूँगी इसलिए अभी मैंने coding वाली video पोस्ट करना रोका हुआ ताकि पहले आपको मैं सारे topics basic के साथ cover करवा दूँ बैक एर कोश्चन के साथ तो यह जो एनस से वेन है ना वह बनारस से कन्या कुमारी तक जाता है अब कुछ important चीजे मैं आपको बताती हूं अगर आप लोग के पास यह सारी चीजे नटा नहीं है तो आप इसको note down भी कर सकते हैं या फिर इसी वीडियो को दुबारा देख लिजेगा तो आपका revision हो जाएगा तो सडक परिवहन और राजमार्ग मंत्राले द्वारा पांच मार्च 2010 को जारी अधी सूचना के नुसार भारत का सबसे लंबा रास्टी राजमार्ग NH44 है जो जम्मू कश्मीर राजमे स्रीनगर के निकट NH1 के जंक्शन से हो करके ये बहुत लंबा रूपते करता है बनिहाल जम्मू कठुआ पंजाब जालंधर लुधियाना राजपुरा हरियाना में अंबाला करनाल पानिपत कुंडली फिर दिल्ली पहुँचा फिर हरियाना में फिर से फरीदा बाद पल्वल होडल फिर पहुँचा यूपी यूपी में मथुरा आगरा फिर पहुँचा राजस्थान धौलपूर फिर पहुचा मद्रप्रदेश मुरैना ग्वालियर दतिया फिर से वापस आया उत्तर प्रदेश, तो जहांसी, ललितपूर, फिर से वापस मद्र प्रदेश, सागर, नर्सिंग पूर, लखनादून, शिवनी, फिर आया अगला इस्तेट महरास्ट, नाकपूर, जंब, पंधर, फिर आया तेलंगाना, इसमें आदिलाबाद, निर्मल, जगह का नाम उतना इंपोर्टन नहीं है, तो इस तेट में आपका जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर उसे होकर के पहुंचा पंजाब, पंजाब से हरियाना, हरियाना से यूपी, उसके बाद एमपी, दिल्ली, महरास्ट, तेलंगाना, करनाटक में बैंगलोर है, उसके ब तमिल नाडू, यानि एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, दस राज्यों से होकर गुजरती है, एनच फ़र्टी फोर, जम्मू कश्मीर से शुरू होकर के तमिल नाडू पर खतम होती है, ये पांच, मार्ज, दोहजार दस को यह अधी सूचना जारी क करके बताया गया, कि ये सबसे लंबा है, तो ये आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है, और NH7 जो है, वो फाजिलका को मार से जोड़ता है, ये नया डाटा है, आपको पता होना चाहिए, ये फाजिलका को मार से जोड़ता है, ये हैं आपके data-based question जो पूछे जा चुके ह और आपको NH4 का स्टेट से याद रखना बाकी जगह का नाम नहीं याद रखना जरूरी नहीं है तो अब मैं आपको बताती हूं सारे NH के बारे में और अभी तक आप वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज वीडियो के लाइक बटन को प्रेस कर दीजेगा कमेंट करके बताएग इन तो सिंपल सिंपल चीजें देख लेते हैं जो नैशनल आईवे रास्टी राजमार्व संख्या और एक और दो को समलीत रूप से कहा जाता है Grand Prank Road ठीक है अब राश्टी राजमार्व शंख्या एक के बारे में पहले देखते हैं यह ना दिल्ली अम्बाला जालंधर अमरिच सर और इंडो पार्क बॉर्डर इसले ये इंपोर्टेंट है ये है रास्टी राजमार संक्या नेशनल हाई वे वन का पूरा रास्ता तो ये इंपोर्टेंट क्यों है क्योंकि इंडो पार्क बॉर्डर पे कौन सा है रास्टी राजमार NH1 अब देखते हैं NH2 यह है दिल्ली मतुरा आगरा कानपूर इलाहाबाद वारा नसी में या बरही और कोलकाता तो दिल्ली से कोलकाता तक हो गया आपका नेशनल हाईवे नंबर 2 बस आपको यह याद रखना और अगर आप स्थेट PCS की त्यारी कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आपके स्थेट से कौन-कौन सी नेशनल हाईवे गुजरती है इसलिए आपको याद करना ज़रूरी हो सकता है जिस भी स्थेट का आप एक्जाम दे रहे हैं इसके बाद रास्ती राजमर्ग संक्या तीन यह जो है मदप्रदेश 712 किलोमीटर यह दाटा जरूरी है क्योंकि इससे कोशन पूछा जा चुका है महरास्ट्रा 391 किलोमीटर राजिस्थान 32 किलोमीटर यूपी 26 किलोमीटर यहां से गुजरता और तोटल लंबाई कितनी है 1161 किलोमीटर रास्ती राजमर्ग संक्या तीन का जो रूट है वो आगरा ग्वाल अब आपको यह क्रम याद रखना सबसे जादा लंबा है नेशनल आईवे 3 MP में फिर महरास्ट्रा में उसके बाद राजिस्थान में और फिर UP में और नेशनल आईवे नंबर 3 आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है अब चलते हैं नेशनल आईवे नंबर 4 पे 4 में क्या इंपॉर्टेंट है कि इसके प्रमुख शहर जो है वह अतना इंपॉर्टेंट नहीं है में इंपॉर्टेंट है यह मुंबई से चिन्नाई को जोडता है और यह महरास्ट्र में 371 किलोमीटर करनाटक में यह सारे कोश्चन पूछे जा चुके हैं इसलिए मैं आप आपको बता रहे हूं 608 किलोमीटर आंद्रप्रदेश में 83 किलोमीटर और तमिल लाडू में 123 किलोमीटर है इसकी कुल लंबाई कितनी हुई 1235 किलोमीटर यह कोश्चन पूछ चुक्या है टोटल लंबाई एनच 4 की और एनच 4 पे पढ़ने वाला प्रमुख शहर कौन-कौ अगलापूर चित्रदूर बैंगलोर रानी पेट चिन नई तो नच 4 से रिलेटेड यह कोश्चन पूछे रहा चुके और अगला अगर कोई पूछा जाएगा तो प्रमुख शहर पूछा जा सकता है अगर आप स्टेट PCS का एक्जाम दे रहे हैं तो इसलिए मैंने आपको बता दिया अब मैं बताऊंगे आपको NH5, NH6, NH7 इससे भी कोश्चन पूछे गया है यह सारे बैक एर कोश्चन को कवर करते हुए मैं बता रही हूँ आपको आपको पूरा बैक एर कोश्चन रिवीजन हो रहा है अगर आप बैक एर कोश्चन उठा लीजेगा इस टॉपिक कोलकता, भूवनेश्वर, विजयवाड़ा, गुन्टूर, नेलोर और चिन्नई इतना ही है यहां से होके गुजरती है और यह बहुत इंपॉर्टेट नहीं है कि आपको इसको याद करना पड़े याद क्या करना है मैं आपको वह बताती हूँ है न सिक्स में गुजरात से प्रारम भो करके कोलकता तक और इसके मार्ग में में जो नगर पड़ता है न यह सूरत है नाकपूर है रायपूर है और संभलपूर है इसकी बड़ी अच्छी कोडिंग है मैं आपको बताऊंगी जल्दी आपको लिए वो वीडियो पोस्ट करूंगी पहले इसको में में आ राज मार गये जिसकी लंबाई कितनी है 239 किलोमीटर कि कहां से कहां तक वाना नसी जबलपूर नाकपूर हैदराबाद बैंगलोर होते हुए कन्या कुमारी को जोड़ता है और नेशनल हाइवे नंबर आठ जो है वो उससे कोशन नहीं पूछा गया इसके बहुत रोखना है अब आपको नेशनल हाइवे अथार्टी ओफ इंडिया के इसे रिलेटर कुछ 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 कोशन वना देद वता देती हूं जो कि आपके आने वाले दिनों में एक्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं दो इंपॉर्टेंट टोपिक्स हैं जिससे कोशन कई बार पूछा गया एक तो नेशनल हाइवे अथार्टी ओफ इंडिया नेशनल हाइवे अथार्टी ओफ इंडिया एनचेयाई के अनुसार वर्तमान में लास दाटा के अनुसार रास्ति राजमार की सरवाधिक महरास्ट्र इसके बाद का भी क्रमा बयात कर लिजे अगर यह पूछा जा चुका तो आगे का भी पूछ सकता है यूपी है फिर राजिस्थान है फिर एमपी है यह चार क्रम है इसके अगला कोशिशन जो है वो स्वर्णिम चतुरबुद योजना से पूछा जाता है यह स्व परियोजना और भी कई डिस्ट्रिक्स को जोड़ती और इस परियोजना की सुरुवात सरकार द्वारा 2001 में शुरू की गए तो इसमें था पूर्व पश्चिम गलियारा सिल्चर असम पूरबंदर गुजरात और उत्तर दक्षिंग गलियारा तो श्री नगर और कन्या कुमारी एक दूसरे को जहांसी में यह काटते हैं यानि सेंटर पॉइंट क्या है जहांसी है यह आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है फिर से बताती हूँ स्वाणिन चतुर्बुज योजना पूर उपस्षिम गलियारा में है सिल्चर से पूरबंदर और उत्तर दक्षिंग में स्री नगर से कन्या कुमारी और चाहिए सडके एक दूसरे को पॉइंट पे काटती है जहांसी में कब चुरू किया गया 2001 में तब मैं आपको आगे के important question बता देती हूँ अगला जो important है वो है प्रधान मंत्री भारत जोडो परियोजना PMBJP यह भारत सरकार की परियोजना है जो की राजमार्ट के विकास से संबंदित है और इस परियोजना के तहर गलियारों के माध्यम से परियाटन स्थल और आर्थिक दिश्टी से महत्पून स्थल को यानि जो की परियाटन के important जगह है ना उनको जोड़ना है BOT के द्वारा BOT क्या है यह है build, operate and transfer पर मतलब किसी को contract दिया जाता है वो बनाता है operate को यह और करता अपरेट करने के बाद transfer कर देता है और इसके आधार पर फोर लेन सडक से जोड़ा गया है ऐसे राज्यों की राजधानी से इनको जोड़ा गया मतलब मेन जहां जहां गूमने की जगह परेटन की जगह वहां उस राज्य की राजधानी से इस राज्मार्ग को जोड़ा गया है POT के द्वारा तो यह आपके लिए important है प्रदान मंत्री भारत जोड़ो पर योजना इसके बाद और भी एकात questions हैं जो topics हैं वो जो important है जैसे कि मुंबई पूने दुरुद्रगामी महा मार्ग नाम सुना होगा आपने यह बारत सरकार का पहला six lane express मार गई है मुंबई में कलाम बोली से प्रारंब होकर के पूने में देहो आड़ी कलाम बोली से देहो आड़ी तोटल 93 किलोमीटर का सफर तय करता है और इसका निर्मान महरास्ट राज्य सड़क विकास द्वारा हुआ है यानि कि स्टेट के द्वारा हुआ है उसी की निगरानी में और 2002 में ये पूरा हुआ और इसको यतायात के लिए खोल दिया गया और इस एक्सप्रेस मार्ग में निर्मित सुरंग का निर्मान जो है न वो कोंकन कॉर्परेशन निर्मान के द्वारा किया गया ये बविश में आपके लिए कोश्चन इंपोर्टेंट है तो क्या क्या देखा हमने मुंबई पूने दृत गामी महामार्ग मुंबई पूने एक्सप्रेस वे बारत का पहला सिक्सलेन गाया है मुंबई के कलाम बोली से देहो आडी तक है इसका निर्मान महारास्ट राज्य सड़क विकास प्रादिकरम द्वारा किया गया है और तोटल अलंबाई 93 किलोमीटर और इसके अंदर जो सुरंग बनी है वो कॉंकन कॉर्पोरेशन लिमिटेट द्वारा किया गया है अब एक और इंपॉर्टेंट सेक्शन को टॉपिक है प्रधान मंतरी ग्राम सड़क योजना तो प्रधान मंतरी ग्राम सड़क योजना के शुरुवात हुई भी बहुत सारी योजना है मत याद करियेगा आप लोग जो कि इंपॉर्टेंट है मैं सिर्फ आपको वही कवर करा रही हूँ 25 दिसंबर 2000 को शुरू की गई और इसमें 1000 सी जादा अबादी वाला गाउं जो था उसको सड़क से जोड़ना था तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो ये मैंने आपको में में इंपॉर्टेंट कोश्चन बता दिये अब एकात कोश्चन है जो मैं बैक जब पूरा परिवान टॉपिक कवर कराने के बाद जब मैं कोडिंग बताऊंगी उसमें आपको बताऊंगी इसके बाद है जवाहर सुरंग से कोश्चन आया है जवाहर सुरंग कहा है जम्मू कश्मीर में पीर पंजाल स्रेणी में किस स्रेणी में है पीर पंजाल कौन से दर्रे में है पनी हाल दर्रा वहाँ से होके गुजर्ती है इसके बाद आपके लिए important है कि पूर्वोत्तर के प्रमुकोराज्य में, रास्टे राजमार की लंबाई का क्रम, अभी सबसे आदा National Highway का विस्तार कहा है पुर्वत्तर में, तो आसाम में है, यह इस बार के एक्जाम के लिए important है, इसके बाद एक last है, आपका Express Highway, इसमें बहुत सारे रास्टे बनाए जाते हैं, ताकि फास्ट में रास्ता निकल जाए तो ये मुंबई में पस्चिम और पूर्वी राजमार यानि कोलकत्ता एयरपोर्ट को जोडती है इसलिए आपके लिए एक्सप्रेस आई वे थोड़ा सा इंपोर्टेंट है तो ये हो गए आपके परिवहन में सड़क परिवहन से डिलेटेड सारे बैक येर कोईशन को कवर करते हुए जैसे बैक येर कोईशन पूछा है बात का सबसे लंबा रास्टी राजमार कौन सा है देश के कुल यातायाद में सड़क यातायाद का कितना भाग है तो 40% मैंने बताया इसके बाद पूरी रास्टी राजमार की लंबाई कितनी ये भी मैंने बता दिया नेशनल आईवे नंबर 4 कहां से गुजरता है और नेशनल आईवे नंबर 6 कहां से निकलता है ये भी मैंने बता दिया इसके बाद सरवादिक लंबाई किस राज में है तो महारास्ट्रा में है, फिर आगे पूछा जा सकता है क्रम, महारास्ट्रा वाला कोश्चन बहुत बार पूछा है, फिर पूछा गया है स्वर्णिम चतुर्बोजी योजना, ये भी मैंने आपको बता दिया, इससे बार-बार कोश्चन पूछा गया है, फिर आपको पूछ भारत का 40% सड़क परिवहन किसके द्वारा होता है तो नेशनल हाइवे के द्वारा यह मैंने आपको बता दिया तो जितने कोश्चन पूछे गया है उसको कवर कराते हैं मैंने पूरा टॉपिक कवर करा दिया आपको अगर अच्छी लगी होगी वीडियो तो लाइक कमेंट अपने फ्रेंड से शेयर जरू करिएगा और रोज 15 मिनट की एक वीडियो के तुरू पूरा एक टॉपिक कवर करिए मेरे साथ तो चैनल के सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर लीजे ताकि फ्री आफ कॉस्ट रोज आपको वीडियो अपडेट मिल जाए